दोस्तों नमस्कार, CRICKET INDIA की एक और नई वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। क्रिकेट का महासंग्राम यानी टाटा IPL 2025 के लिए करंटली सभी पार्टिसिपेट कर रही फ्रेंचाइजियों ने जोरों शोरों से अपनी तैयारियों की शुरुआत कर दी। और भाई आप सभी को पता है कि IPL 2025 के एडिशन से पहले हमें आईपीएल के ग्रैंड ऑक्शंस भी देखने को मिलेंगे। और ऐसे में आपको पता है कि IPL 2025 को लेकर ऑलरेडी एक बहुत ही बड़ी मीटिंग हमें बीसीसीआई, आईपीएल गवर्निंग काउंसिल और आईपीएल में पार्टिसिपेट कर रही सभी टीमों के मालिकों के बीच देखने को मिली थी। लेकिन दोस्तों उस मीटिंग में हमें कोई भी डिसीजन देखने को नहीं मिला था। लेकिन फाइनली अब यहां पर एक और BCCI Meeting होने के लिए जा रही है, जिस मीटिंग में काफी सारे बड़े-बड़े अहम मुद्दों पर डिस्कशन किया जाएगा। और इस वीडियो में हम जानेंगे कि भाई किन-किन बड़े मुद्दों पर यहां पर फाइनल डिसीजंस लिए जाएंगे, कब वो मीटिंग होगी, कौन-कौन पार्टिसिपेट कर रहा है और भाई क्या फाइनल अपडेट्स यहां पर ऑलरेडी बीसीसीआई ने IPL 2025 को लेकर रिवील कर दिए हैं। ये सभी अपडेट्स आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएंगे, इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। दोस्तों सबसे पहले हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं मीटिंग के बारे में कि भाई कब होगी मीटिंग। तो भाई ज्यादा इंतजार हमें करना नहीं पड़ेगा। 29 सितंबर को एक बहुत ही बड़ी मीटिंग बीसीसीआई ने होस्ट की है, जिसको आईपीएल गवर्निंग काउंसिल ने होस्ट किया है और इसके सदस्य होने वाले हैं बीसीसीआई, आईपीएल गवर्निंग काउंसिल और IPL 2025 में पार्टिसिपेट करने वाली 10 की 10 टीमों के ओनर्स। और उन सभी चीजों के ऊपर हमें एक बार फिर से फाइनल डिसीजन बिल्कुल कंफर्म्ड मोहर लगती नजर आएगी। जो डिसीजंस यहां पर अभी तक IPL 2025 को लेकर पेंडिंग है, जिसके ऊपर अभी भी बीच में तलवार लटकी हुई है, लेकिन कोई फाइनल कंक्लूजन नहीं आया है। तो चलिए वन बाय वन सभी अहम मुद्दों के ऊपर हम नजर डाल लेते हैं। तो दोस्तों पहला अपडेट यहां पर है IPL 2025 के ऑक्शन के फॉर्मेट को लेकर। जी हां, Mega Auction होगा या फिर मिनी ऑक्शन होगा, अभी तक यह बड़ा सस्पेंस बीसीसीआई ने बना रखा है और भाई कोई फाइनल कंक्लूजन अब इसके ऊपर अभी तक देखने को मिला नहीं है। आपको याद है कि भाई लास्ट IPL 2025 के रिगार्डिंग जो मीटिंग हुई थी वहां पर सभी टीमों के ओनर से जब सवाल पूछा गया कि भाई आप Mega Auction चाहते हैं या फिर मिनी ऑक्शन चाहते हैं, तो भाई ज्यादातर मतलब 6-7 ओनर्स तो ऐसा बोल रहे थे कि भाई हमें Mega Auction नहीं चाहिए, हम यहाँ पर मिनी ऑक्शन से ही मतलब बिल्कुल सेटिस्फाइड रहेंगे। लेकिन 3-4 फ्रेंचाइजियां थी जो चाहती थी भाई Mega Auction यहां पर होता कि उन टीमों के स्क्वाड्स यहां पर बदल जाए। तो वैसे में यहां पर कोई फाइनल डिसीजन हुआ नहीं था। लेकिन अब जो लेटेस्ट अपडेट है उससे यह आधिकारिक तौर पर कंफर्म किया जा चुका है कि IPL 2025 के सीजन की शुरुआत से पहले हमें आईपीएल के Mega Auction देखने को मिलने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में, अगले मुद्दे के बारे में, जो मुद्दा होने वाला है IPL 2025 का Retention एंड RTM. जी हां, कितने Retention कार्ड यहां पर मिलेंगे, कितने RTM कार्ड यहां पर मिलेंगे, और इसके ऊपर भी लगातार अलग-अलग तरह की स्टेटमेंट्स, अलग-अलग तरह की फ्रेंचाइजियों की डिमांड्स हमें अभी तक देखने को मिली है। आप सभी को बिल्कुल अच्छी तरह से पता है Kolkata Knight Riders, Mumbai Indians, Sunrisers जैसी फ्रेंचाइजियों ने तो ऐसा बोला था कि भाई आप हमें कम से कम आठ Retention कार्ड तो यहां पर प्रोवाइड कीजिए। भाई कुछ एक दो फ्रेंचाइजियों ने ऐसा बोला था कि भाई कम से कम चार Retention और चार RTM कार्ड यहां पर एवरी फ्रेंचाइज को मिलने चाहिए। तो भाई इसके ऊपर जो लेटेस्ट अपडेट निकल कर आ रहा है उसमें ऐसा बताया जा रहा है कि IPL 2025 के Mega Auction से पहले एवरी फ्रेंचाइज को पांच Retention कार्ड यहां पर मिलेंगे। अब भाई पांच Retention कार्ड तो मिल जाएंगे, लेकिन RTM यानी राइट टू मैच कार्ड कितने मिलेंगे इसके ऊपर भी बड़ी जद्दोजहद, बड़ी बहस यहां पर चली। कोई बोल रहा था कि भाई दो रिटेन RTM कार्ड मिलेंगे, कोई बोल रहा था केवल एक RTM कार्ड मिलेगा। लेकिन एज ऑफ now जो बीसीसीआई की तरफ से रिपोर्ट है उसमें ऐसा क्लेम किया गया कि केवल पांच Retention कार्ड यहां पर मिलेंगे, कोई भी RTM कार्ड किसी भी फ्रेंचाइज को IPL 2025 के Mega Auction के लिए नहीं मिलने वाला है। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। तो अपडेट निकल कर आ रहा है Purse Balance को लेकर। जी हां, IPL 2025 के नीलामी में पार्टिसिपेट करने वाली दस की दस टीमों को कितने करोड़ का मिलेगा Purse Balance, कितना पर्स होगा प्लेयर्स को परचेस करने के लिए और क्या लिमिटेशंस यहां पर होंगी, ये भी आ, मतलब अभी तक का वन ऑफ द सस्पेंसिव सवाल था। यह तो कंफर्म था कि भाई Purse Balance तो डेफिनेटली इंक्रीज किया जाएगा। पहले आपको पता है भाई लास्ट आईपीएल एडिशन के दौरान टीम का Purse Balance सौ करोड़ रुपए था और भाई ऐसा अपडेट आ चुका था कि Purse Balance डेफिनेटली इंक्रीज होगा। हमने भी अंदाजा लगाया था कि भाई हो सकता है एक सौ दस करोड़ हो जाए, ज्यादा से ज्यादा एक सौ बीस करोड़ तक पर्स चल जाएगा। लेकिन दोस्तों अब जो लेटेस्ट अपडेट है जो उसके मुताबिक ऐसा क्लेम किया जा रहा है कि भाई यहां पर लगभग एक सौ चालीस से एक सौ पचास करोड़ रुपए का एक हैवी Purse Balance यहां पर एवरी फ्रेंचाइज को IPL 2025 के लिए मिल सकता है। और अगर इतना बड़ा पर्स मिलेगा तो भाई डेफिनेटली किसी ना किसी प्लेयर की किस्मत यहां पर तगड़ी चमकेगी, बड़े इतिहास यहां पर रचे जाएंगे। इतना बड़ा पर्स होगा तो भाई कहीं ना कहीं सीरियसली बहुत सारे बड़े बड़े रिकॉर्ड्स और आंकड़े भी IPL 2025 के Mega Auction के दौरान हमें टूटते नजर आएंगे। लेकिन इसके ऊपर अभी तक बीसीसीआई की तरफ से कोई ऑफिशियल अपडेट, फाइनल अपडेट नहीं आया है। और इस मीटिंग का मतलब ये जो आपका ये जो डिसीजन है Purse Balance का, इसके ऊपर फाइनल डिसीजन हमें बीसीसीआई की अगली मीटिंग जो उनतीस सितंबर को होगी उस मीटिंग में देखने को मिलने वाला है। उसके बाद हम बात करते हैं अगले मुद्दे के बारे में जो है यहां पर नंबर ऑफ मैचेज। जी IPL 2025 में कितने मैचेज होने वाले हैं। आपको याद होगा लास्ट आईपीएल एडिशन के दौरान चौहत्तर मैचेज का आईपीएल एडिशन हमें देखने को मिला था। लेकिन भाई बीसीसीआई ने अभी से तीन चार साल पहले ही ऐसा क्लेम कर दिया था कि भाई IPL 2025 में हम नंबर ऑफ मैचेज को इंक्रीज करेंगे। जो मैचेज अभी करंटली चौहत्तर है उनको मतलब दस मैच और बढ़ाकर चौरासी मैचेज को होस्ट करने का नया फॉर्मेट यहां पर बीसीसीआई ने इंट्रोड्यूस कराया था। और जब मीटिंग के दौरान इसके ऊपर डिस्कशन किया गया कि भाई हम नंबर ऑफ मैचेज यहां पर इंक्रीज कर रहे हैं, तो भाई अलग अलग तरह की रिएक्शंस हमें हर किसी की तरफ से देखने को मिले। फ्रेंचाइज तो बिल्कुल खुश थी भाई, क्योंकि भाई उनको जितने ज्यादा मैचेज मिलेंगे उनका उतना ज्यादा रिवेन्यू जनरेट होगा। लेकिन ब्रॉडकास्टर यहां पर इस बात से नाराज हो गया। ब्रॉडकास्टर ने बोला हाँ जी नहीं, आप नंबर ऑफ मैचेज को मत बढ़ाइए, इससे हमें तगड़ा नुकसान होने वाला है। और भाई वैसे भी आपको पता है कि भाई।
जो बीच के मैच होते हैं वहां पर थोड़ी सी व्यूअरशिप भी कम हो जाती है और भाई डे और भी ज्यादा दिन यहाँ पर ब्रॉडकास्टर के इसके अंदर बिखरेंगे, डील में कोई चेंज होगा नहीं। तो ऐसे में ब्रॉडकास्टर को नुकसान हो रहा था, फ्रेंचाइजी को फायदा हो रहा था और ब्रॉडकास्टर्स ने बीसीसीआई से रिक्वेस्ट किया कि भाई प्लीज आप नंबर ऑफ मैचेस को मत बढ़ाइए और भाई बीसीसीआई उनकी मतलब जो रिक्वेस्ट थी उसको यहाँ पर बीसीसीआई ने एक्सेप्ट कर लिया है। बीसीसीआई ने बोल दिया है कि भाई आप टेंशन मत लीजिए, भाई हम नंबर ऑफ मैचेस को इंक्रीज नहीं करने वाली हैं और IPL 2025 तो डेफिनेटली हमें 74 मैचेज वाले फॉर्मेट के साथ ही कंटिन्यू होता हुआ नजर आएगा। लेकिन भाई उससे आगे के आईपीएल एडिशंस के बारे में हम अभी करंटली अपना डिसीजन नहीं सुना सकते हैं, हो सकता है नेक्स्ट एडिशन में हमें 94 मैचेज भी यहां पर देखने को मिल जाए। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट, अगले मुद्दे के बारे में जो होने वाला है आईपीएल के इंपैक्ट प्लेयर रूल को लेकर। जी हां, अभी से 2-3 साल पहले बीसीसीआई ने आईपीएल में एक नए नियम को इंट्रोड्यूस कराया था, जिस नियम का नाम था इंपैक्ट प्लेयर रूल, जिसके तहत प्लेइंग 11 में मतलब मैच में 11 नहीं बल्कि सीधे 12 प्लेयर ही पार्टिसिपेट करते थे, एक player as impact player team के साथ जुड़ा होता था। और भाई उस समय पर आपको पता है भाई मतलब बैटिंग टाइम पर बल्लेबाज को ले लेते थे, बॉलिंग टाइम पर गेंदबाज को शामिल कर लेते थे, ऑलराउंडर्स की वैल्यू यहां पर लगातार नीचे की तरफ डाउन जाती जा रही थी। तो भाई ऐसे में यहां पर कुछ लोगों ने इसका अपोज भी किया था, कुछ लोग इसके पूरी तरह से फेवर में भी थे। वही चीजें अब की बार भी चली थी जब इंपैक्ट प्लेयर रूल के बारे में लास्ट मीटिंग के दौरान डिस्कशंस किए गए तो भाई वहां पर दो चार फ्रेंचाइजी तो बोल रही थी भाई आप इंपैक्ट प्लेयर रूल के साथ कंटिन्यू कीजिए, लेकिन दो चार फ्रेंचाइजी ऐसे ही बोल रही थी कि भाई इंपैक्ट प्लेयर रूल को आप हटा दीजिए, इससे ऑलराउंडर्स की वैल्यू, क्रिकेटर्स की वैल्यू यहां पर खत्म हो रही है। तो भी ऐसे में यहां पर बीसीसीआई ने इसके ऊपर काफी ज्यादा गहन डिस्कशन किया, लेकिन एट द एंड हमें फाइनल डिसीजन भी देखने को मिल चुका है, जहां पर बीसीसीआई ने ऐसा बोल दिया कि आईपीएल के नेक्स्ट एडिशन में हमें इंपैक्ट प्लेयर रूल भी इंप्लीमेंट में ही आता हुआ नजर आने वाला है। उसके बाद हम बात करते हैं अगले मुद्दे के बारे में जो होने वाला है प्लेयर बैन रूल। जी हां, एक नए रूल को, एक नए नियम को IPL 2025 में इंप्लीमेंट में लाया जाएगा और यह नियम हमें नीलामी से ही देखने को मिल जाएगा। जी हां, आपको पता है कि भाई अभी से पहले काफी बार ऐसी घटनाएं हो चुकी भाई कोई फॉरेनर प्लेयर आपके आईपीएल के ऑक्शन में रजिस्ट्रेशन करता है, अच्छे खासे हैवी अमाउंट में बिक जाता है, लेकिन जैसे ही आईपीएल एडिशन की शुरुआत होने वाली है उससे जस्ट पहले वो खुद का नाम विड्रॉ कर लेता है, टूर्नामेंट से बाहर चला जाता है, फिर जितना पैसा वो एक्सपेक्ट कर रहा था उतने पैसे में नहीं बिकता है तो अपना नाम पर्सनल रीजंस का हवाला देते हुए वापिस आईपीएल से ले लेते। तो ऐसे में यहां पर सनराइजर्स हैदराबाद टीम की जो ओनर है काव्या मारन, उन्होंने लास्ट मीटिंग के दौरान यह मुद्दा रखा था कि भाई जो प्लेयर यहां पर अचानक से अनअवेलेबल हो जाते हैं, इंजरी को छोड़कर कोई अनदर रीजन देते हैं, उन प्लेयर्स के ऊपर एक सख्त डिसीजन, एक सख्त फैसला यहां पर बीसीसीआई ले। और भाई उन्होंने मतलब उसके बाद ऐसी भी राय दी थी कि भाई उस प्लेयर के ऊपर जो यहां पर अचानक से अपना नाम विड्रॉ करता है उसके ऊपर आईपीएल से दो साल का, तीन साल का, चार साल का, जिस तरह से आपको बेटर लगे उतना आप बैन यहां पर लगा दीजिए। तो भाई उसके ऊपर बीसीसीआई ने बोला था कि भाई सीरियसली बात तो सोचने वाली है, क्योंकि भाई आपको पता है भाई यदि कोई प्लेयर अचानक से खेलने से इनकार कर देता है तो टीम के स्क्वाड्स का जो बैलेंस उन्होंने नीलामी के दौरान बनाया था वो बैलेंस थोड़ा सा बिगड़ जाता है। और इस चीज को ध्यान में रखते हुए बीसीसीआई इसके ऊपर लगातार अपने डिस्कशंस कर रही है। और भाई जो नेक्स्ट मीटिंग उनतीस सितंबर को होगी उस मीटिंग में हमें इसके ऊपर भी फाइनल डिसीजन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की। तो खबर यहां पर निकल कर आ रही है IPL 2025 के ऑक्शन की तारीखों को लेकर, कब होगी नीलामी, किस तरह से होगी नीलामी, इसके ऊपर अभी तक बीसीसीआई ने तो अपना कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं किया है, लेकिन भाई इस मीटिंग के दौरान ऑक्शन की डेट्स के रिगार्डिंग, वेन्यू के रिगार्डिंग कुछ अपडेट्स हमें देखने को मिल सकते हैं। हालांकि अभी भी नीलामी को लेकर कुछ बड़े अपडेट्स हैं उनके बारे में जान रहे हैं। तो भाई डेट यहां पर लगभग डिसाइड हो चुकी है, 20 दिसंबर 2024 के आसपास हमें IPL 2025 के Mega Auction देखने को मिलेंगे। और भाई वेन्यू को लेकर पहले गहमा गहमी चली थी, बेंगलुरु में होंगे, दिल्ली में होंगे, मुंबई में होंगे, लेकिन अब जो अपडेट्स उनके मुताबिक ऐसा बताया जा रहा है कि भाई लंदन में हमें IPL 2025 के Mega Auction देखने को मिलने वाले हैं। खैर दोस्तों ये सभी चीजें हमें जो बीसीसीआई की नेक्स्ट एनुअल जनरल मीटिंग होगी उसी मीटिंग के दौरान यहां पर देखने को मिलने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं अगले मुद्दे के बारे में, अगले फैसले के बारे में जो होने वाला है टीम की जर्सीज को लेकर। जी हां, हर बार ऐसी खबरें निकल कर आती है कि भाई आईपीएल में होम एंड अवे जर्सी वाला रूल आएगा, होम के लिए अलग जर्सी होगी, अवे के लिए अलग जर्सी होगी, लेकिन ये रूल अभी तक इंप्लीमेंट में नहीं आ पाया है और हाईली चांसेज है कि भाई नेक्स्ट आईपीएल एडिशन में हमें होम एंड अवे दोनों ही फॉर्मेट्स के मैचेज के लिए अलग अलग जर्सीज यहां पर देखने को मिलेगी। तो भाई कहीं ना कहीं अगर ये हो जाता तो आईपीएल सीरियसली बहुत ज्यादा रंगीन यहां पर हो जाएगा। तो दोस्तों IPL 2025 के रिगार्डिंग जो बीसीसीआई की अगली मीटिंग होने वाली है, एनुअल जनरल मीटिंग होने वाली है, उस मीटिंग को लेकर ये बड़े अपडेट्स निकल कर आ रहे थे। इन सभी अपडेट्स के ऊपर आपके क्या ओपिनियंस हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना अपनी राय। फिलहाल की वीडियो में इतना ही। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए भी subscribe cricket India. Thanks for watching.